आज मैं आपके साथ मूंग की दाल और आटे की बनी हुई एक ऐसी ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ जो घर में सभी को बहुत पसंद आने वाली है। साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है क्योंकि इसे हमने आटे से और मूंग की दाल से बना के तैयार किया है। बनाने में एकदम आसान है और खाने में इसका स्वाद बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग होता है। आप इसे हफ्ते भर के लिए स्टोर भी कर सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। आप इसे शाम को चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं, चाय के साथ ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए झटपट से देख लेते हैं इस रेसिपी को कैसे बनाना है। तो hi everyone, welcome back to my kitchen. तो चलिए झटपट से शुरू करते हैं आज का मज़ेदार सा वीडियो। तो आज की इस teA time snacks को बनाने के लिए यहाँ पे लेना है हमें मूंग की दाल। तो यहाँ पे आधा कप मूंग की दाल ली है मैंने और इसे अच्छे से हमें भिगोना है। आप चाहें तो इसे ओवरनाइट के लिए भी सोक कर सकते हैं, पर मैंने यहाँ तीन चार घंटे के लिए इसे अच्छे से धो के सोक कर दिया था, क्योंकि तीन चार घंटे में ही ये अच्छे से भीग जाती है। तो आप चाहें तो यहाँ पे बिना छिलके वाली जो दाल होती है उसका यूज़ भी कर सकते हैं, पर छिलके वाली दाल बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है हमारे हेल्थ के लिए, तो आज मैं इसी को यूज़ करके रेसिपी बनाने वाली हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह हम दो तीन बार इसे अच्छे से साफ़ पानी से वॉश कर लेंगे और इसे फिर हम भिगोने के लिए रख देंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन चार घंटे हो गए हैं और अब दाल को हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि दाल अच्छे से हमारी भीग गई है। तो ये दो टुकड़ों में आराम से डिवाइड हो रही है, मीन्स अच्छे से ये फूल चुकी है। तो बस इसका हमें पानी निकाल देना है और सभी दाल को हम मिक्सी के जार में डाल लेंगे। तो इस तरह एक स्टेनर में आप सभी दाल को कर लीजिए, जिससे इसका एक्स्ट्रा जो भी पानी होगा वो निकल जाएगा, क्योंकि इस दाल को पीसते वक्त हमें इसमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है। अगर आपने इसमें पानी ऐड किया तो दाल जो है वो बहुत पतली हो जाएगी। साथ ही हम यहाँ पे दो हरी मिर्च ऐड करेंगे और थोड़ा सा डालेंगे अदरक का टुकड़ा। तो इस तरह चाकू की मदद से काट के आपने रफली डाल दीजिए। साथ ही अच्छे फ्लेवर के लिए इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच सौंफ, एक चम्मच साबुत धनिया और इसमें अब जाएगा एक चम्मच साबुत जीरा और उसी के साथ हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो बस ढक्कन लगा के अब आप सभी को अच्छे से पीस लीजिए। इसका बिल्कुल फाइन पेस्ट हमें बना के तैयार कर लेना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि बिल्कुल स्मूथ, बिल्कुल फाइन जो है पेस्ट हमारा बनके बिल्कुल रेडी है।
तो इसे अब हम साइड में रख देते हैं और चलते हैं आगे की तरफ। तो यहाँ पे मैंने लेफ़्ट ओवर आटे का यूज़ किया है, आप चाहें तो बिल्कुल फ्रेश आटे से भी इसे बना के रख सकते हैं। तो बस ये सुबह का आटा बच गया था, बस मैंने वही ले लिया है। उसके बाद हम लेंगे एक चॉपिंग बोर्ड। आप चाहें तो यहाँ पे चकला भी यूज़ कर सकते हैं। सभी आटे को पहले आप बोर्ड पे डाल लीजिए और अच्छे से उसे एक दो मिनट के लिए मसल लीजिए। तो बस इसकी अब हम दो बराबर लोइयाँ बना लेंगे और एक लोई को अच्छे से गोल शेप में तैयार कर लेंगे। देखिए इस तरह। अब हमें इसकी एक बड़ी सी रोटी बना के तैयार कर लेनी है। जितनी भी बड़ी आप बनाना चाहते हैं, आपने कितना आटा लिया है उसके हिसाब से आप उसकी एक बड़ी सी रोटी बना लीजिए। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसकी रोटी बना ली है और उसके ऊपर अब हम ऐड करेंगे थोड़ी सी टमाटो केचप। आप चाहें तो यहाँ पे हरी चटनी भी लगा सकते हैं या फिर बच्चों की फेवरेट पिज़्ज़ा पास्ता सॉस भी लगा सकते हैं। आपको जो भी चटनी अच्छी लगे उसका यूज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं। अब इसके ऊपर हम लगाएंगे दाल का पेस्ट। जो हमने दाल का पेस्ट बना के रखा है, अच्छे से चारों तरफ आप चम्मच की मदद से या फिर हाथ की मदद से इस पे फैला दीजिए। तो इवनली फैलाना है आपको चारों तरफ। और जब ये फैल जाए अच्छे से तो उसके ऊपर थोड़े से मैंने इस पे डाले हैं चिली फ्लेक्स। तो ये टोटली ऑप्शनल है, आप नहीं चाहते तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और उसके बाद हम धीरे-धीरे पीछे की साइड से उठाएंगे और इसे धीरे-धीरे आगे की तरफ रोल करते जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स इस तरह। तो ये बहुत ही आराम से रोल हो जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं आती है आपको। तो बस इसी तरह सारे हम नाश्ते को इस तरह रोल करके तैयार कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, ये बिल्कुल तैयार हो गया है। और साइडों पे थोड़ा सा प्रेस कर दीजिए जिससे कि जो दाल का बैटर है वो बाहर ना निकले। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह जो दूसरा आटा बच गया था उसकी भी हमने बड़ी सी रोटी बना के रख ली है और इस पे मैंने शेजवान चटनी लगाई है और थोड़ी सी टमाटो केचप। तो चटनी आपकी फेवरेट जो भी हो आप वो ऐड कर सकते हैं। तो देखिए इस तरह अच्छे से सभी को स्प्रेड कर दीजिए पहले और उसके बाद हम दाल वाला मिक्स इस पर अच्छे से चारों तरफ फैला देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, प्लीज़ उसे लाइक ज़रूर करें और नीचे एक सब्सक्राइब का बटन भी दिया हुआ है तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो इसमें चिली फ्लेक्स डालने के बाद आप यहाँ पे चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। तो इस रेसिपी तो चिली फ्लेक्स डालने के बाद आप इसमें चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। इस रेसिपी में आप वेरिएशन अपने हिसाब से भी कर सकते हैं। तो देखिए बस सेम प्रोसेस से हमने इसे भी अच्छे से पैक कर लिया है, जिससे कि दाल है वो बाहर बिल्कुल भी ना निकले।
तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह हमारे दोनों रोल जो हैं वो बनके बिल्कुल रेडी हैं। तो चलिए अब इसे हम स्टीम करेंगे। तो यहाँ पे गैस पे मैंने पानी रख दिया है बॉईल होने के लिए। उसके बाद हमें लेनी है एक स्टीम प्लेट। अगर आपके पास स्टीम वाली प्लेट नहीं है तो आप इस तरह दूध वाली छलनी ले लीजिए, ये तो सभी घरों में होती है। अच्छे से पहले आप इसे ऑयल से ग्रीस कर लें और उसके बाद इसे इस तरह से कढ़ाई के ऊपर या फिर पतीले के ऊपर अरेंज कर दीजिए और उसके ऊपर जो हमने अपने रोल बना के रखे हैं उन्हें इस तरह से लगा दीजिए और फिर इन्हें सात से आठ मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से आप स्टीम कर लें। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सात से आठ मिनट हो गए हैं और हमने जो रोल बनाए थे वो अच्छे से ठंडे हो गए हैं और अच्छे से पक भी गए हैं। तो बस इसके बाद अब हमें इनकी कटिंग करनी है। तो आप देख सकते हैं कि स्टीम करने का ये फ़ायदा है कि इनकी शेप ख़राब नहीं होती है। तो बस स्टीम करने के बाद आप इन्हें एक शार्प चाकू की मदद से इस तरह पतले पतले पीस में कट कर लीजिए। तो बहुत आसान तरह से ये कट हो जाते हैं क्योंकि हमने इसे स्टीम किया हुआ है तो इनकी शेप जो है बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो आप ऐसे ही इन्हें कट करके फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। जब आपको ये बनाने हों तब आप इन्हें गर्मा गर्म तेल में फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। तो बहुत ही इजी और आसान नाश्ता है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, अंदर से कितनी ज़्यादा अच्छी लेयर्स दिखाई दे रही हैं। देखिए फ्रेंड्स, अब इसी तरह हम दूसरे वाले रोल को भी कट कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने दोनों रोल को कट कर लिया है और आप देख सकते हैं कि इनके अंदर कितनी अच्छी डिज़ाइन बनी हुई है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और यमी लगते हैं फ्रेंड्स। तो चलिए अब फटाफट से इन्हें हम फ्राई भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे पैन में मैंने कुकिंग ऑयल डाल दिया है और साथ ही हम यहाँ पे लेंगे कुछ करी पत्ते। जैसे ही हमारा तेल मीडियम हॉट हो जाएगा तो सबसे पहले हम डालेंगे इसमें थोड़े से राई के दाने, लगभग एक चम्मच, और साथ ही डालेंगे थोड़े से सफ़ेद तिल और उसके बाद हम ऐड करेंगे करी पत्ता। तो मैं इन्हें शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। इन तीनों को डालने के बाद एक दो मिनट के लिए इन्हें ऐसे ही छोड़ दीजिए और उसके बाद सभी नाश्ते को आप इस तरह से अरेंज कर दीजिए। तो जब आप इन्हें करी पत्ता और राई और तिल के साथ इस तरह शैलो फ्राई करेंगे तो इनमें बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है, बहुत अच्छा फ्लेवर निकल के आता है। क्योंकि राई और करी पत्ते का एक अपना अलग ही फ्लेवर होता है तो वो इसमें बहुत अच्छे तरह से इन्हेंस हो जाता है। तो जब ये नीचे से थोड़े से गोल्डन कलर में आ जाएं तब आप इन्हें अलट पलट के दोनों साइड अच्छा कलर आने तक सेक लीजिए, जब तक कि ये क्रिस्पी ना हो जाएं और जब तक इन पे अच्छा कलर ना हो जाए।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन चार मिनट मुझे हो गए हैं इन्हें फ्राई करते हुए और आप देख सकते हैं कि अभी से ये कितने ज़्यादा डिलीशियस लग रहे हैं और बहुत ही अच्छा इन पे कलर भी आ गया है। तो बहुत ही टेस्टी रेसिपी है फ्रेंड्स, आप इसे बना के स्टोर भी कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये तो बन के बिल्कुल तैयार हैं। तो लग रहे हैं ना बिल्कुल एकदम टेम्पटिंग, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी टेस्टी बने हैं। तो चलिए इसी तरह हम सेकंड बैच को भी फ्राई कर लेते हैं, फिर उन्हें भी हम झटपट से निकाल लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है एकदम गर्मा गर्म नाश्ता हमारा, जो हमने बनाया है गेहूँ के आटे और मूंग दाल से। बहुत ही टेस्टी है, बहुत ही पौष्टिक है, साथ में ही बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी है। ये ऐसा नाश्ता है जिसे बच्चे, बड़े, बुज़ुर्ग सभी बहुत पसंद करेंगे और साथ में बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। आप इसे चाय के साथ सर्व कर सकते हैं, सॉस के साथ, चटनी के साथ, जिसके साथ भी आपकी मर्ज़ी हो आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको आज की ये वीडियो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएँ और अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो जल्दी मिलते हैं आपसे इसी तरह की नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.